इस वीक रिलीज हुई है Karan Johar के धर्मा प्रोडक्शंस की फिल्म yodha. इस फिल्म में जहां हीरो siddharth Malhotra है, वहीं दिशा पटानी और राशि खन्ना फिल्म की एक्ट्रेसेस है। yodha इतने बड़े प्रोडक्शन हाउस की है। Karan Johar का प्रोडक्शन हाउस ना सिर्फ फिल्में बनाने पर खर्चा करता है, बल्कि फिल्मों के प्रमोशन पर भी जोर शोर खर्चा करता है। और Karan Johar के full इंडस्ट्री में लिंक्स है तो उनके दोस्त भी उनकी फिल्मों को प्रमोट करते हैं। लेकिन yodha की पहले दिन जो हालत हुई है वो हालत इतनी बुरी है कि इस हालत को सुधारने के लिए अब Karan Johar और उनके प्रोडक्शन हाउस ने एक पे एक टिकट free का Offer दिया है। जी हाँ, पहले तो फिल्म बनाई, फिल्म में पैसा लगाया और अब जनता को थिएटर में बुलाने के लिए एक पे एक टिकट का Offer देना पड़ रहा है, वो भी फिल्म की रिलीज के पहले ही दिन। yodha ने BoxOffice पर पहले दिन 4 करोड़ रुपए कमाए हैं। ऐसे में Karan Johar की कोशिश है कि ये फिल्म अगले 2 दिनों में और अच्छा पैसा कमा सके। यही कारण है कि इस तरह का Offer दिया है। एक तरफ जहां ajay devgn की shaitan अभी भी BoxOffice पर बनी हुई है, फिल्म को लोग देखना पसंद कर रहे हैं, वहीं yodha को पहले ही दिन दिखाने के लिए इस तरह का Offer जब Karan Johar को देना पड़ा है तो साफ समझ में आता है कि प्रोडक्शन हाउस को खुद को पता है कि ये फिल्म इतना नहीं कमाने वाली है, तभी फिल्म की रिलीज के पहले ही दिन डिस्काउंट दिया जा रहा है। इस हफ्ते yodha के अलावा एक और फिल्म रिलीज हुई है, the Kerala story की हीरोइन अदा शर्मा की बस्तर। अब क्योंकि अदा शर्मा ने अपनी पिछली फिल्म केरला स्टोरी से काफी सुर्खियां बटोरी थी और माना जा रहा था कि ये फिल्म भी अच्छी होगी, लेकिन इसके साथ ऐसा नहीं हुआ। ये फिल्म पहले ही दिन BoxOffice पर ऐसी गिरी कि फिल्म 1 करोड़ का भी बिजनेस नहीं कर पाई। ये फिल्म पहले ही दिन महज 50 लाख ही कमा पाई है BoxOffice पर। ऐसे में कह सकते हैं कि इस हफ्ते जो दोनों फिल्में रिलीज हुई है, यानी कि बस्तर और yodha, ये दोनों ही फिल्में फ्लॉप होती नजर आ रही है और इसका पूरा फायदा मिलेगा ajay devgn और r Madhavan की फिल्म shaitan को।